बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बासित महमूद के बावर्ची खाने में खुशामदीद। दोस्तों, आज मैंने बनाई है बहुत मज़ेदार सी hyderabadi dum biryani, बहुत आसान, बहुत सिंपल स्टाइल में, घर के मसालों से बहुत ही मज़ेदार। तो फ्रेंड, मैंने ये कैसे बनाई है, आए हम आपके साथ इसकी recipe शेयर करते हैं। जी दोस्तों, कटोरा ले लेंगे, इसके अंदर हम मसाले शामिल करेंगे। मेरे पास चौथाई चम्मच जायफल का पाउडर है और चौथाई चम्मच मेरे पास हल्दी पाउडर है, एक टीस्पून गरम मसाला है, एक टेबलस्पून धनिया पाउडर है, एक टीस्पून ज़ीरा है और दो टेबलस्पून मेरे पास लाल मिर्च का पाउडर है, इसमें शामिल करेंगे। इसके साथ साथ दो टेबलस्पून नमक डालेंगे, एक टेबलस्पून गार्लिक पेस्ट, एक टेबलस्पून जिंजर पेस्ट, एक टीस्पून हरी मिर्च का पेस्ट डालेंगे इसके अंदर। और ये कुछ खड़े गरम मसाले डालेंगे जिसमें से सात इलायची हैं, सात लौंग हैं, दो इंच का दालचीनी का टुकड़ा है और मेरे पास दो तेज़ पात हैं, ये भी इसके अंदर हम शामिल कर देंगे। इसके साथ साथ थोड़े से पुदीने के पत्ते डालेंगे, थोड़े से धनिए के पत्ते डालेंगे, एक टेबल स्पून लीमू का रस डालेंगे, तकरीबन एक बड़ा वाला लीमू था ये। इसके साथ साथ हम इसके अंदर आधा पाव दही डालेंगे और एक कप ब्राउन किया हुआ तली हुई प्याज इसके अंदर डालेंगे। दो टेबलस्पून हम घी डालेंगे, घी ज़रूर डालेगा, घी से biryani का मज़ा आता है। इसको अच्छे तरीके से हम मिक्स कर लेंगे। जी दोस्तों, ये मिक्स हो गया, इसे हम साइड पे रख देते हैं और हम अपनी चिकन को मैरिनेट कर लेते हैं। इसके साथ मेरे पास एक किलो हड्डी वाला चिकन है, वो हम इस कटोरे में डालेंगे और जो हमने मैरिनेट रेडी किया है वो इसके ऊपर सारा डाल देंगे और इसको हम हाथों की मदद से अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे। तो जी दोस्तों, ये मिक्स हो गया, इसे हम आधे घंटे के लिए छोड़ देते हैं, तब तक हम अपने चावल बॉईल कर लेते हैं। मेरे पास तीन लीटर पानी था, उसके अंदर हम कुछ खड़े गरम मसाले डालेंगे। एक जवतरी की टहनी है, तीन स्टार अनीस हैं, छः सात लौंग हैं, पाँच छः हरी इलायची हैं, दो बड़ी इलायची हैं, एक टेबल स्पून ज़ीरा है और दो दालचीनी की स्टिक्स हैं, एक एक इंच वाली, ये इसमें डालेंगे। कुछ पुदीने के पत्ते डालेंगे, थोड़ा सा धनिया डालेंगे, दो तेज़पात डालेंगे। उसके साथ साथ इसके अंदर हम चार टेबल स्पून नमक डालेंगे और एक टी स्पून नमक लीमू का रस डालेंगे। इन्हें अच्छे से मिक्स करेंगे और इसमें हम बॉयल आने का वेट करेंगे। जी दोस्तों, बॉयल आने लगा है। मेरे पास एक किलो चावल थे जिनको मैंने आधा घंटा भिगो दिया था, वो हम इसके अंदर डालेंगे। इन्हें अच्छे तरीके से हम मिक्स कर लेंगे और इसमें हम पहला बॉयल आने का वेट करते हैं। जी दोस्तों, फिर पहला बॉयल आया, फिफ्टी परसेंट चावल पक गए थे, तो इसमें से मैं एक कप यानी दो सौ पचास एम एल के बराबर पानी निकाल लूँगा जो हमारे दम में जाएगा। तो इसमें पहला बॉयल आ गया है, फिफ्टी परसेंट चावल यानी कुक हो गए हैं, तो हम इसमें से तीस फ़ीसद या तीन सौ ग्राम चावल हम निकाल लेंगे पहले राउंड के लिए, जो हमारी पहली तह में जाएगा। आ, थोड़े से मैं और निकाल लेता हूँ। अब दोबारा हम इसमें एक बॉयल आने का वेट करते हैं। अब दोबारा बॉयल आ गया है तो इसमें से हम मज़ीद तीस फ़ीसद चावल अपने निकाल लेंगे जो सिक्सटी परसेंट पके हुए हैं, ठीक है। तो दो दफ़ा निकाल लिया, अब इसमें तीसरा बॉयल आने का वेट करते हैं। जी दोस्तों, तो फाइनल बॉयल आ गया, इसमें से हम सारे चावल निकाल लेंगे, तो फिर आपसे मिलते हैं।
एक पतीली ले लेंगे, इसके अंदर हम अपना चिकन शामिल करेंगे और जो हमने पानी बचाया था दो सौ पचास एम एल गर्म चावलों का, वो इसमें डालेंगे और इन्हें अच्छे तरीके से हम मिक्स कर लेंगे, फैला देंगे इक्वली। जी दोस्तों, तो ये फैल चुका हुआ है। इसके ऊपर हम थोड़े से पुदीने के पत्ते डालेंगे, थोड़ा सा ब्राउन प्याज डालेंगे, थोड़े से धनिए के पत्ते डाल देंगे और दो हरी मिर्चें मोटी वाली उसको हम तोड़ के हाथों से वो इसके ऊपर डाल देंगे। और जो पहले राउंड के चावल थे पचास परसेंट पके हुए वो डालेंगे। इन्हें अच्छे तरीके से फैला देंगे पहली तह के अंदर। अब जो हमने सिक्सटी परसेंट चावल पकाए थे वो डाल देंगे, इन्हें भी हम फैला लेंगे अच्छे तरीके से। थर्ड लेयर में हमने जो सेवेंटी परसेंट या फाइनल हमारे जो चावल थे वो डाल देंगे इसके ऊपर और फैला लेंगे। अब थोड़े से पुदीने के पत्ते, थोड़े से धनिए के पत्ते इसके ऊपर डालेंगे, थोड़ा सा ब्राउन प्याज डालेंगे हम जो हमने बचा के रखा हुआ था। एक टे, दो टेबल स्पून हम घी डालेंगे इसके ऊपर और एक गिलास पानी हम और डालेंगे जो मज़ीद स्टीम बनाएगा और इसमें खुशबू लाएगा, इनको चावलों को पकाएगा। थोड़ा सा जर्दे का ऑरेंज कलर हम डालेंगे और हम इसको कवर कर देंगे फ्रेंड्स और इसको दम पे रख देंगे। इसे आटे से सील करना है हमने, ठीक है। पहले हम इसको 10 मिनट तेज़ आग पे और फिर हम इसको 20 मिनट हल्की आग पे पकाएंगे। अच्छे तरीके से मैंने सील कर दिया, इस पर वज़न रख देते हैं, तवा रख देते हैं और अब हम वेट करते हैं आधा घंटा गुजर जाने का। आधे घंटे के बाद आपसे मिलते हैं। जी दोस्तों, तो माशाल्लाह पूरे घर में खुशबू फैली हुई है। तो मैं इसको ध्यान से छुरी से हम हटाएंगे, हाथ बचा के, और साइड वाला आटा भी मैं काट लेता हूँ। जी दोस्तों, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माशाल्लाह माशाल्लाह क्या ज़बरदस्त टेक्सचर आया है, आपको मैं दिखाता हूँ। ध्यान से साइड से हम चावलों को हिलाते हिलाते हम आराम आराम से निकालेंगे। ये देखें कितना लंबा लंबा चावल है। मैं एक दफ़ा तसल्ली कर लूँ कि गोश्त हमारा गला है या नहीं, तो एक बोटी हम ले लेते हैं और उसको हम चेक करके देख लेते हैं। जी दोस्तों, ऑलमोस्ट कुक है कम्प्लीटली। तो अब मैं आपको इसको डिश आउट करके और फिर इसकी फ़ाइनल प्रेजेंटेशन दिखाता हूँ। जी दोस्तों, देखिए माशाल्लाह एक एक दाना लंबा लंबा खिला खिला सा और खुशबू तो आउटस्टैंडिंग है। थोड़ा सा इसको डेकोरेट करते हैं। तो ये हो गई हमारी मज़ेदार सी hyderabadi dum biryani ready. Hope so आपको recipe अच्छी लगी होगी। अगर आपको recipe अच्छी लगी तो प्लीज़ video को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, मुझे दुआ में याद रखिएगा। इजाज़त दे दीजिए, अल्लाह हाफिज़।